कि यो बंटी खाना लगने तक हम आँख मिचोली खिलते हैं देखते हैं तुम्हारे डैडी हमें पकड़ पाते हैं या नहीं आच्छा पीधो पाते हैं च्छाक कि यावा पाता कि यावा despite जल झालनो, आ आ था सूपक बाते तरीर ॉ फिरी आ जिला जलनों дав जलनों – चे जलनों है भी जलनों पोलनों है 都 कि था जिलनों लदरी कि इतना लेट काय को आया मुझे बाहर निकालने क्या कर रहा था तू अभी तक तू पोली स्टेशन में मार के गया तो इंस्पेक्टर के जख मार रहा था उसे भी मार लाओा झाओ हलु कि है तू अचा है कि यह तू कि अच्छा के का था हाँ कि है मेर ऑप्याय को आइधाम सब्सक्द घ्ज nya कौन था वो, तुम ऐसे कोई उसे पचानते हो, नहीं सर, वो आंधी की तरह आया, हम सब पर हमला के अब पिटर को बाहर निकाला, जान से खतम कर दिया और निकल गया सर बहुत पूरा हुआ रगू, बहुत पूरा हुआ, पिटर का जिन्दा रहना मेरे लिए बहुत जरूरी था, पुली स्टेशन पर हमला, और पिटर के खुन ने ये साबित कर दिया कि ये कोई मामुली गिरो का काम नहीं है, बहुत बड़ा हाथ था इसके पीछे, जो भी हो, ब बस, एक बार मुझे उसका नाम पता जल जाए रगू, बस, ज्यादा टेंशन मतले, कल सुबह बंटी के मुंडन के लिए मेले में जाना है न, जा, जा कर सोजा, हलो, जाली नोटों का कारोबार करने वालों की ताकत का अंदासा मिल गया न, स्पी साहब, देखो, तुम जो भी हो, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, मैं भी आपसे मिलना चाहता हूँ, सर, कल सुबह आप मेले में अपने बच्चे के मुंडन के लिए जा रहे हो न, हाँ, हाँ, मैं आपको वही मिलकर बता दूँगा की जाली नोटों का कारोबार कौन करता है, हलो, किसका फोन था, उसी आदमी का, जिसनों पहले भी इंफोर्मेशन दी थी, कहता है कल सुबह मेले में मिलकर, मुझे उस आदमी के बारे में सारी इंफोर्मेशन देगा, न, पांकी मत रोना, आरे, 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 एही बता, तोला, मैं दरू बाबा मैं आपी आए बाबा सुमनी बेखे मुन्ने को लेलो चलना लेलो आओ इधा तू इन लोगों के साथ रहे मैं आपी आए ठीक है ठीक है तू अपने सारे काम निप्टा और जरोद पड़े तो मेरे को बला ले ना मैं यहीं ठीक है आप ने आए रीक जहान इमार ना मैं इस मेले मे कोणा रिचाई आप दूजा आप दूजा करे बाबा अपना आप आर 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 आपको जिसकी तलाश है, मैं वही हूँ नकली नोट बनाने वाले के रोखेवारों में तुम क्या जानते हो जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ वो सिर्फ एक नकली नोटों का व्यापारी नहीं, बलकि एक कातल भी है उस आदमी का नाम क्या है? रगु भाईया, मैं अपने मुंदने का मुंदन आप फी की गोदने कराऊँगी मेरे लिए इससे ज्यादा खुशी और क्या हो चलो बंकी, अपने मामा की गोदने बैच जाओ बच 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 नाए नाए, चुट बोल रहा है तू मेरा रगु ऐसे नहीं कर सकता थूट बोलना है तू मेरा यकिन कीजिए सर, मेरे वास फोटोग्राफ्स हैं ये, ये देखिये ये ही फोटोग्राफ्स के वज़े से उसने मुझे मार डालने की कोशिश की लेकिन मैं बच गया और अब सर अब उसके खिलाफ एक-एक जुर्म की गवाई देने को तयार हूँ मैं अचाओ अचाओ ये, ये, क्या अचाओ यार्मेट older हम झाल थिंग प्रेखज। प्रेखज। कि अभी इंडता कि शक्टट music you कि कि अभीद इंडता न कि अभीद इंडता यह इंडता । और शक्टन की इड़बब न थे फिरा वाई इंडता सर में फायर तयार करता है तुम्हें कुछ करने की ज़रूरा ता है अगर उसने मरने से पहले मेरे खिलाफ सारा बयान दे भी दिया तो तुने बयान के काख़ा राज को क्यों ले जाने दिये क्यों इससे पहले कि वो काख़ात लेकर मेरे खिलाफ कोई कदम आगे बढ़ाए तो ये है मेरे दोस्त रगु का असली चहरा जिस पर न जाने कितने लोगों के खून के चीटे नजर आ रहे हैं क्या तो वही रगु है वही सीधा साधा शरीफ रगु जिसको लोगों के तानों ने आत्मात्या करने पर मजपूर कर दिया था ऐसा क्यों किया तुने रगु बोल ऐसा क्यों किया राज आखिर कब तक मैं भूख प्यास और गरीबी का मुकाबला करता है कब तक लोगों के ताने सुनता तू तो जानता है इस समाज ने मुझे बहुत गिरी हुई नजरों से देखा मेरे बाप की अर्थी उठने नहीं दी लोगों ने उनकी चिता की लकडियां खरिदने के लिए पैसे नहीं थे मेरे पास बोल मैं जाली नोटों का कारोबार नहीं करता तो क्या करता तू मेरे जजबात को समझने की कोशिश कर राज रगु अगर हर गरीब तेरे रास्ते पर चले तो क्या होगा इस देश का हां आखिर क्या चाहिए था तुझे तो ठीक ठपला चट आशो अराम रगु जो कुछ पी मेरा था वो सब कुछ तो थे रहा था रगु बात यह मैंने फिर तो इस दलदल में क्यों कूछ पड़ा रखो एक मेरे भाई अप्पे कुछ नहीं बिगड़ा अपने आपको कानून के हवाले कर दे मैं तुझे वादा करता हूँ मैं तुझे कम से कम साजा दिलबानी की कोशिश करूँगा तू अपनी जिंदगी नए सी नहीं से शुरू कर सकता है मेरी बात मान आपको कानून के हवाले कर दे नहीं नहीं यह नहीं हो सकता रगू, रगू, आज अगर तेरी जगह कोई और हो था न, तो मैं उसके हाथों में हतकड़ी डालकर प्यानवरों के तरह घसीता हुआ उसे पुली स्टेशन ले जाता और, रगू, मेरी बात मान ले रगू नहीं राज, नहीं, ये किसी कीमत पर नहीं हो सकता मैं तुझसे बिम्ति करता हूं, रगू, इल्जट और शराफत से कह रहा हूं, प्लीज, प्लीज अपने आपको कानून के हवाले कर दूँ, मैं? अरे, तेरे कानून ने खुद अपने आपको मेरे हवाले कर रखा है, ये ऐसे नोट ठीकता हूं मैं, तेरे पुलीस के मूँ पर, कौड़ियों के दाम बिकता है तेरा कानून, जो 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 जो-जो जो और जो बिकता नहीं, वो मेरे सामने टिक था नहीं रावाव! नहीं! कोई कुछ नहीं करेगा इत्यान से मार दालूगा साला जाओ यह से! जाओ! निकल! जाओ! तुने मुझ पर इसलिए हाथ उठाया ना? कि मैं तेरे और तेरी मां के अहसान के नीचे दबा हुआ हूँ? हाँ? चल! आ! आ मेरे साथ! चल! मुझ पर तुमारा कर्ज है ना? सब चुका दूगा आजू! यह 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 ना? वो मंगल सुथक्त्य। यह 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 ना? जिसको बेच कर तेरी मांने मेरा कर्जा चुकाया था अरे नहीं चाहिए तुमारा यह है सान यह लो! उठाओ! हाँ! आहां हां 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 और कोछ रुप्य भी दिये थे ना तुम लोगों ने ठेरो ये लो ये लो ये लो ये लो ये लो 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 उठाओ मेरी खादर अपने पुर्खों की इज़त बेच कर मेरा कर्स चुका रहे है पुर्खों ने जो इज़त कमानी थी वो तो कमा के चले गए लेकिन आज आज तेरी इज़त सबसे प्यारी है विरा तु बहुत दूर ने कर चुका है रगो इतनी दूर जहाँ मेरे हमदर्दी तुछ तक नहीं बहुँच सकते लेकिन मेरा फर्ज तुछ तक सरूर पहुच सकता है चल मेरे साइब वारंट लाया है क्या हाँ अब ये कलाय कल के रगो की नहीं आज के रागवन की कलाय है इस पर राखी बांधने के लिए तेरी बीवी को भी आपॉइंट्मेंट लेना पड़ेगा हथकरणी तो बहुत दूर की बात है आएंदा मेरे घर में बिना वारंट लिए मत खुसना मिस्टर एस पी राज आएंदा चप पी आउंगा अरेस्ट वारंट लेकर आउंगा रागवन पिर देखता हूं कुर्शी का कौन सा दलाल बचाता है तुझे देख लूंगा